Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, आज के इस video में हम आपका आरआरबी NTPC exam के 28 दिसंबर से आज तक जितने भी Science यानी विज्ञान के सवाल पूछे गए हैं उन सबको दोस्तों एक साथ डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं। इससे दोस्तों आपको फायदा क्या होगा, आप सभी लोगों को पता होगा कि दोस्तों एनटीपीसी के सारे शिफ्ट में पिछले शिफ्टों से सवाल रिपीट हो रहे हैं और उसी पैटर्न के सवाल ही पूछे जा रहे हैं। यानी दोस्तों इससे आपको पता चल जाएगा कि किस किस टॉपिक से सबसे ज्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दोस्तों इसी से ही आपके शिफ्ट में हूबहू भी सवाल रिपीट होंगे। तो अगर आपका एग्जाम खत्म नहीं हुआ है, अगर आप ग्रुप डी का भी एग्जाम देने वाले हैं तो ये video आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण video होने वाला है। तो video के अंत तक जरूर देखिएगा। इसको दो पार्ट में बनाया गया है। part 1 video में हम 100 सवाल डिस्कस कर चुके हैं, जिसका लिंक इस video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। और इस video में हम लगभग 60 सवाल डिस्कस करने वाले हैं। ओके, part 1 video में दोस्तों हम 28 दिसंबर से 13 जनवरी तक या 12 जनवरी तक जितने भी सवाल पूछे गए थे और डिस्कस किए थे, और उसके बाद के सवाल इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं, सारे के सारे लेटेस्ट सवाल। और इसका pdf दोस्तों हमारा gk kraze application में आपको मिल जाएगा। कैसे download करना है उसके लिए भी एक video मैंने बना दिया है, उसको भी देख लीजिएगा, उसका भी लिंक आपको video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ साथ दोस्तों आप हमारा telegram group में भी जुड़ जाइए, जहाँ पे दोस्तों इसका pdf 2 घंटे के बाद मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह के सवाल, मतलब एनटीपीसी में अब तक जितने भी भूगोल के सवाल, जितने भी पॉलिटिकल Science, History से सवाल चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैंने ज़्यादातर video अपलोड कर दिया है, जैसे कि कंप्यूटर का हो गया, ज्योग्राफी का हो गया, History का हो गया, सभी को अपलोड कर दिया है। सभी का लिंक video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा कि आपको और किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। तो चलिए दोस्तों आज का video शुरू करते हैं। दोस्तों Science से सवाल पूछा गया था कि किस वैज्ञानिक के सम्मान पर साउंड का एसआई यूनिट रखा गया था। दोस्तों साउंड का जो एसआई यूनिट क्या है, डेसिबल। डेसिबल साउंड का एसआई यूनिट है। ये किस वैज्ञानिक का सम्मान कर-, करते हुए रखा गया था, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। दोस्तों इन्होंने टेलीफोन डिस्कवर किया था, आपको पता होगा टेलीफोन का जो आविष्कारक कौन है, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। और दोस्तों ये जो डेसिबल वो टेलीफोन का साउंड से संबंधित एक टर्म था, तो उसको डिटेल्स में आप पढ़ सकते हैं नेट में। बस याद रखिए कि साउंड का जो एसआई यूनिट डेसिबल है, ये किनका नाम पर रखा गया था, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, ग्रोथ हार्मोन जो होता है वो कौन सिक्रेट करता है, कौन सा ग्लैंड सिक्रेट करता है, यानी वृद्धि हार्मोन कौन सा ग्रंथि स्रावित करता है। सही आंसर होगा दोस्तों पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि, इसका सही आंसर होगा। और पीयूष ग्रंथि को हमारा शरीर का मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, एंडोक्राइन सिस्टम का सवाल था, यानी दोस्तों अंतःस्रावी ग्रंथि से ये सवाल पूछा गया था। ओके, आपको gk kraze application में बायोलॉजी का टॉपिक वाइज नोट्स मिल जाएगा, जिसमें कि दोस्तों जितने भी हार्मोन हैं, ओके, एंडोक्राइन सिस्टम से जितने भी हार्मोन हैं सभी का लिस्ट वहाँ पे आपको मिल जाएगा, सभी ग्रंथि के बारे में पढ़ने को मिल जाएगा। ओके, बायोलॉजी के जितने भी टॉपिक हैं, केमिस्ट्री के जितने भी टॉपिक हैं, फिजिक्स के जितने भी टॉपिक हैं, सब कुछ आपको gk kraze application में मिल जाएगा। और सारे के सारे सवाल यहाँ पे जो देख रहे हैं Science से 90% सवाल उसी में से ही है।
दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था जो सोडियम क्लोराइड NH4Cl यानी अमोनियम क्लोराइड, इन दोनों का मिक्सचर को किस प्रक्रिया से अलग किया जाता है, यानी इनका सेपरेशन करने का प्रक्रिया को क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। आपको डिटेल्स में समझाता हूं दोस्तों। ये जो NH4Cl है यानी जो अमोनियम क्लोराइड है, ये एक सबलाइम कंपाउंड है। सबलाइम यानी दोस्तों ये सॉलिड से डायरेक्ट दोस्तों वेपर हो जाता है, यानी दोस्तों ये बिना पिघले, बिना मेल्ट हुए, बिना पानी में आए वो डायरेक्ट बाष्प में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए इसको सबलाइम पार्टिकल्स कहते हैं। जब दोस्तों NaCl, NH4Cl इन दोनों को गर्म करेंगे तो NH4Cl ये बाष्प होकर के ऊपर चला जाएगा, वेपर होकर के, और दोस्तों NaCl ये नीचे ही रह जाएगा। तो इसी प्रक्रिया से हम इसको सेपरेट कर सकते हैं। और भी दोस्तों बहुत सारे केमिकल कंपाउंड हैं जो कि सब्लिमेशन का प्रक्रिया से अलग किए जाते हैं, जैसे कि दोस्तों आपका ड्राई आइस हो गया, नाप्थालिन हो गया, कैम्फर, आयोडीन, ये सब दोस्तों डायरेक्ट वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं जब इनको गर्म किया जाता है। और दोस्तों ये भी याद रखिए, इनका जो वेपर को, ओके, जो वेपर को अगर हम कूल करेंगे, ठंडा कर देंगे, तो वो फिर से आपका NH4Cl बन जाएगा, फिर से नाप्थालिन बन जाएगा। दोस्तों अगला सवाल है, सूर्य का अस्त होते समय लाल दिखाई देना ये किसकी वजह से होता है? सही आंसर होगा दोस्तों ये एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से होता है, प्रकाश का अपवर्तन की वजह से होता है। ओके, इसी तरह का दोस्तों जितने भी फेनोमेना है, लगभग जो तारों का टिमटिमाना हो गया, आकाश क्यों नीला दिखाई देता है, इसी तरह के जितने भी फेनोमेना है सब कुछ gk kraze एप्लीकेशन में आपको मिल जाएगा। ओके, वहाँ से डिटेल्स में पढ़ लीजिएगा। ओके, साइंस किताब से भी आप पढ़ सकते हैं। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, चूने का पानी किस गैस से मिलकर दूधिया हो जाता है? दोस्तों चूने का पानी, इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? CaOH2, calcium hydroxide को चूने का पानी कहते हैं। ये दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस से मिल करके मिल्की यानी दूधिया हो जाता है। केमिकल रिएक्शन को भी ध्यान से याद रखिए। CO2 plus CaOH2, इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? CaCO3, यानी इनमें से कैल्शियम कार्बोनेट निकलेगा और पानी निकलता है। ओके, ये केमिकल रिएक्शन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, न्यूट्रॉन का खोज किसने किया था? जेम्स चाडविक इसका सही आंसर होगा। और सवाल ये भी पूछ सकता है कि न्यूट्रॉन का खोज कब किया गया था? 1932 में किया गया था। और प्रोटॉन का खोज रदरफोर्ड ने किए थे, कब? 1909 ईस्वी में। और इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने कब किए थे? 1897 में। सबसे पहले किसका खोज किया गया था? इलेक्ट्रॉन का खोज किया गया था। और उसके बाद दोस्तों आपका प्रोटॉन और आखिरी में न्यूट्रॉन का खोज किया गया था। क्या मुझे आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में हाइड्रोजन का खोज किसने किया था और कब किया था? चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, आवृत्ति का इकाई जो हर्ट्ज है ये किस वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया था? दोस्तों सही आंसर होगा हेनरिच। ओके, हेनरिच हर्ट्ज इनके नाम पर रखा गया था।
दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, चट्टान में दरार को पता लगाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? दोस्तों चट्टान में दरार यानी जो फ्लोर में क्रैक होते हैं, ओके, जो ट्रेन का पटरी में क्रैक होता है उसको पता लगाने के लिए कौन सा साउंड का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों? अल्ट्रासोनिक साउंड का। अल्ट्रासोनिक साउंड इसका सही आंसर होगा। ओके, याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? क्योटो प्रोटोकॉल। याद रखिए दोस्तों, क्योटो प्रोटोकॉल, इससे बहुत सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। और ये कब साइन किया गया था? 11 दिसंबर 1997 को। कहाँ पे किया गया था? जापान का क्योटो में किया गया था। और ये कब से इफेक्टिव हुआ? ये 16 फरवरी 2005 को इफेक्टिव हुआ। वोल्ट मीटर किसको मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, कौन सा विद्युत उपकरण यानी कौन सा इलेक्ट्रिकल अप्लायंस ये दोस्तों हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट यानी दोस्तों ताप का ताप प्रभाव के सिद्धांत पर काम नहीं करता। दोस्तों जितने भी हीटिंग डिवाइस हैं, ओके, जिनसे गर्म निकलता है, जितने भी हीटिंग डिवाइस जैसे कि इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, हीटर हो गया, ये सब दोस्तों उस सिद्धांत को मानते हैं, यानी जो heating effect of electric current है। लेकिन दोस्तों फैन जो है ये नहीं मानता क्योंकि ये एक हीटिंग डिवाइस नहीं है। तो अगला सवाल देखते हैं, इसका जो सही आंसर होगा फैन होगा। ओके, पंखा। फलों का स्वाद किस शर्करा के कारण मीठा होता है? फ्रुक्टोज के कारण मीठा होता है फलों का स्वाद। किसके कारण? फ्रुक्टोज के कारण। ओके, आपके ऑप्शन में ग्लूकोज दिया होगा, पेंटोज भी दिया होगा, हेक्टोज, सुक्रोज सब दिया होगा, लेकिन फ्रुक्टोज को लगा करके आइएगा। ओके दोस्तों नेक्स्ट सवाल देखते हैं, SI unit of electric current क्या होता है? एम्पियर होता है इलेक्ट्रिक करंट का एसआई यूनिट। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में क्या सत्य नहीं है? ओके, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको बता दूं दोस्तों, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है उसका कलर सफ़ेद होता है, सही है। और उसके बाद वो खिलौने बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस को। हड्डी को जोड़ने के लिए भी सहायक होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और दोस्तों इसका जो केमिकल नेम क्या है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, यानी दोस्तों C A S O four hemihydrate यानी हाफ एच टू ओ इसका केमिकल फॉर्मूला है। और दोस्तों इससे रिलेटेड और एक भी फॉर्मूला पूछा जाता है, जिप्सम। जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला क्या है? C A S O four two H two O, याद रखिए दोस्तों। और ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है ये कहाँ से इसको बनाया जाता है, किससे बनाया जाता है दोस्तों? जिप्सम को गर्म करके, ओके, कुछ एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में गर्म करके इसको बनाया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस को। कौन सा कथन सत्य नहीं है यहाँ पे पूछा गया था, ये आपका ऊपर ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, मैं इसके बारे में डिटेल्स में बता दिया आपको। अगला सवाल है दोस्तों, कौन सी जंगली पौधा है जिसका नुकीली कांटों को छूने से खुजली होता है? ओके दोस्तों, इचिंग, इचिंग किस पौधा से इचिंग होता है? नेटिल पौधा, N E T T L E, याद रखिए।
अमाशय में कौन सा अम्ल होता है? अमाशय में दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, याद रखिए एच सी एल इसका सही आंसर होगा। कौन सा द्रव्य छोटी आंत से वसा को ले जाता है? सही आंसर होगा दोस्तों lymph. Okay, which fluid carries fat from small intestine, तो लिम्फ इसका सही आंसर होगा। ये हर वक्त ये फैट को कैरी करता है। दोस्तों अगला सवाल है, आईलैशेस को वॉश करने के लिए यानी सफाई करने के लिए, उसका साफ करने के लिए, जो पलकें का साफ करने के लिए कौन सा एसिड का इस्तेमाल किया जाता है? सही आंसर होगा दोस्तों बोरिक एसिड। बोरिक एसिड इसका सही आंसर होगा। क्या मुझे आप बता सकते हैं बोरिक एसिड का केमिकल फॉर्मूला क्या है? तो याद रखिए दोस्तों H three B O three, H three B O three इसका केमिकल फॉर्मूला है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, गुब्बारों में भरी जाने वाली सबसे हल्की गैस कौन सा है? सही आंसर होगा दोस्तों हीलियम गैस। याद रखिए हीलियम गैस इसका सही आंसर होगा। What is the average surface temperature of sea water, यानी दोस्तों समुद्री तल सतह का औसत तापमान कितना होता है? 17 डिग्री सेल्सियस होता है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, निकट दृष्टि दोष को क्या कहा जाता है? और दोस्तों जो शॉर्ट साइटेड डिजीज कहा जाता है, आंखों का डिजीज मायोपिया को कहा जाता है, मायोपिया इसका सही आंसर होगा। ओके दोस्तों अगला सवाल देखते हैं, पक्षियों का अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। सही आंसर होगा ऑर्निथोलॉजी। अगला सवाल पूछा गया था, ब्लैक फीवर ये किसके कारण होता है? दोस्तों ब्लैक फीवर को कालाजार भी कहा जाता है। ये किसके कारण होता है? ये लिस्मानिया डोनोवानी के वजह से होता है। इसका एग्जैक्ट नाम है ये लिस्मानिया, भी याद रखेंगे तो चलेगा। और दोस्तों ये किसकी वजह से, इसका जो वेक्टर यानी दोस्तों इसका वाहक कौन है? Sand fly, sand fly. Okay, और सैंड फ्लाई का साइंटिफिक नेम क्या है? फ्लेबोटोमोस आर्जेंटाइप्स। दोस्तों gk kraze application में यहाँ पे आप जितने भी देख रहे हैं, जितने भी टॉपिक हैं, जिस जिस टॉपिक से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जा रहे हैं, उन सभी टॉपिक का कंप्लीट नोट्स मिल जाएगा, कंप्लीट मॉक टेस्ट मिल जाएगा, ओके, प्रीमियम मॉक टेस्ट मिल जाएगा। वहाँ पे दोस्तों साइंस का तीन Ebook भी मैंने बनाया है, एक है बायोलॉजी, उसके बाद है केमिस्ट्री और तीसरा है फिजिक्स। उस प्रीमियम Ebook में लगभग मैंने चार हजार से भी ज्यादा सवाल को शामिल किया है। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं आपके रेलवे एग्जाम के, जितने भी एनसीईआरटी के महत्वपूर्ण सवाल हैं, सभी को डाला गया है। उसको भी जरूर बाय कर लीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी नाइन रुपये में वो आपको मिल जाएगा हमारे gk kraze application में। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल दोस्तों पूछा गया था, सूरजमुखी का फूल जो होता है वो सूर्य की दिशा में मुड़ जाता है, वो किसके कारण दोस्तों होता है? वो फोटोट्रोपिज्म की वजह से होता है। यानी दोस्तों लाइट जिस डायरेक्शन से आ रहा होता है उसी दिशा में फूल मुड़ जाता है, तो इसको फोटोट्रोपिज्म कहते हैं। अगला सवाल है, मानव शरीर का किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पिट्यूटरी ग्लैंड इसका सही आंसर होगा। मानव शरीर का किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पिट्यूटरी ग्रंथि। दोस्तों अगला सवाल है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन इसका सही आंसर होगा। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इन तीनों की खोज के बारे में अब तक दोस्तों लगभग पांच या छह सवाल पूछे जा चुके हैं।
दोस्तों हमारा शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि यानी जो लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है? लीवर, इसका सही आंसर होगा, ये सबसे बड़ा ग्रंथि है। कोशिका की ऊर्जा का इकाई क्या होता है? दोस्तों जो एनर्जी, सेल का एनर्जी होता है, कोशिका का एनर्जी, उसका यूनिट क्या होता है? एटीपी। ओके, इसको एनर्जी कॉइन भी कहते हैं, एनर्जी कॉइन कहते हैं। और एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडेनोसिन, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। सूर्य से आने वाले प्रकाश को चंद्रमा या पृथ्वी यदि पूर्णतया रोक दे तो उस छाया क्षेत्र को क्या कहा जाता है? सी आंसर होगा प्रच्छाया कहा जाता है। सी आंसर इसका है। अगला सवाल है दोस्तों, लेंस की क्षमता किस इकाई से मापी जाती है? यानी दोस्तों जो पावर ऑफ लेंस होता है वो किस इकाई से मापी जाती है? डायोप्टर, इसका सही आंसर होगा। अगर सवाल पूछा जाए कि SI unit of power of lens क्या है, यूनिट, इसका यूनिट क्या है? डायोप्टर हो जाएगा। और इसका फॉर्मूला क्या है? One dioptre equal to one by frequency. Okay, one by frequency. अगला सवाल है, कौन सा उपकरण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है? कौन सा इलेक्ट्रिकल अप्लायंस दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है? सही आंसर होगा जनरेटर। जनरेटर इसका सही आंसर होगा, इलेक्ट्रिक जनरेटर। दोस्तों अगला सवाल है, न्यूटन के गति का प्रथम नियम को क्या कहते हैं? जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ होता है उसको और क्या कहते हैं दोस्तों? लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं और हिंदी में जड़त्व का नियम कहते हैं। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, चींटी के ढंक में कौन सा अम्ल होता है? दोस्तों जो आंट्स बाइट में, आंट्स लीड में कौन सा एसिड होता है? फॉर्मिक एसिड इसका सही आंसर होगा, जिसको कि मिथानोइक एसिड भी कहते हैं। दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। ये सारे सवाल दोस्तों हम part 1 video में आप डिस्कस कर चुके हैं, उसको जाकर के देख लीजिए, इस video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब तो दोस्तों हम 50 या 60 सवाल डिस्कस किए हैं और दोस्तों इसी तरह के और भी 110 सवाल हैं। ओके, सभी को जरूर हमारा part 1 video में देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और इसका अगर आप pdf चाहते हैं तो आप हमारा gk kraze application को ज्वाइन कर लीजिए। ओके, सिर्फ आज का video का pdf चाहते हैं तो आप हमारा telegram group को ज्वाइन कर लीजिए। gk kraze application में बस इतना ही नहीं, पिछले 2 साल के करेंट अफेयर वो भी टॉपिक वाइज मिल जाएंगे। जितने भी टॉपिक हैं करेंट अफेयर के, चाहे वो छोटे से छोटे से लेकर के दोस्तों पूरे सारे के सारे टॉपिक हैं, Science के सारे टॉपिक मिल जाएंगे, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स सभी का टॉपिक मिल जाएगा। और दोस्तों साथ साथ स्टैटिक जीके हो गया, History, पॉलिटिकल Science सभी का टॉपिक वाइज नोट्स मिल जाएगा वहाँ पे आपको। और वहाँ पे आपको दोस्तों NTPC exam में जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं उन सभी टॉपिक का नोट्स मिल जाएगा। लगभग 50 NTPC टॉपिक्स हैं वहाँ पे, सभी का मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा। देर की इस बात की दोस्तों सबसे बेस्ट है आपका NTPC exam preparation करने के लिए हमारा gk kraze application.